फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हम हमारे रावण को बना रहे थे। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। अब हम आगे रावण को बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड, अब टाइम है हमारे डायग्राम को एक बार फिर से चेक कर लेने का। अब हमारा रावण यहाँ तक पूरा कंप्लीट हो गया है। अब हम हमारे रावण के हाथ बना लेंगे। तो फ्रेंड, अभी तक के रावण में हमारी एक झाड़ू की पूरी स्टिक्स खत्म हो चुकी हैं। अभी मैंने दूसरी झाड़ू मंगा ली है। अब हम इसको भी खोलकर इसकी स्टिक्स निकाल लेंगे और इन्हें हाथ बनाने में काम में लेंगे। तो फ्रेंड, ये मैंने झाड़ू की स्टिक खोल ली है और इनको हमारी पेपर स्टिक में ऐड कर लेंगे। फिर हम हमारे रावण के हाथ बनाना शुरू करेंगे। अब हम एक बार फिर हमारे रावण के डायग्राम पर आ जाते हैं। हमारा रावण यहाँ तक कंप्लीट हो गया है। अब हमें रावण का हाथ बनाना है। हाथ बनाने के लिए हम इस तरह के 3 रिंग बनाएंगे। फ्रेंड, हाथ बनाने के लिए हमें जो 3 रिंग बनाने हैं उनकी लेंथ हम देख लेते हैं। सबसे बड़ा वाला पहला रिंग हमें बनाना है 32 इंच का, दूसरा 27 इंच का और तीसरा 24 इंच का। हम पेपर स्टिक्स में झाड़ू की स्टिक को ऐड कर लेंगे। फिर पेपर स्टिक्स को आपस में जोड़कर जो हमने मेजरमेंट लिया है उस नाप की पेपर स्टिक्स बना के और फिर उन्हें फोल्ड करके उनके रिंग बना लेंगे। फ्रेंड्स, हाथ और सिर बनाने के लिए हम जो पेपर स्टिक यूज़ करेंगे उसमें हम सिंगल झाड़ू की स्टिक ही लगा लेंगे, उससे हमारा काम चल जाएगा। तो फ्रेंड, हमने हमारे तीनों रिंग बना लिए हैं। अब फ्रेंड, हम हमारा सबसे बड़ा वाला रिंग लेंगे और उसमें एक पेपर स्टिक को ऐड करेंगे। फ्रेंड, हम ये ध्यान रखेंगे कि पेपर स्टिक में जिस तरफ झाड़ू की स्टिक का मोटा वाला हिस्सा जिस तरफ है उस हिस्से को हम इस तरह से बाहर की तरफ थोड़ा इतना निकाल कर रखेंगे और फिर इसे इसमें इस तरह से स्टेपल करके जोड़ेंगे। हम इसमें इक्वल डिस्टेंस पर 4 पेपर स्टिक्स को जोड़ लेंगे। एंड हमने इस तरह से इसमें चारों पेपर स्टिक्स को ऐड कर लिया है। फ्रेंड्स, अब इस पेपर स्टिक में इसके मिडिल में हम हमारा मीडियम साइज वाला रिंग इस तरह से स्टेपल करके जोड़ेंगे। तो फ्रेंड, हमने मीडियम साइज वाला रिंग भी हमारे हाथ में इस तरह से स्टेपल करके जोड़ लिया है। अब हम इसके एंड वाले हिस्से में हमारा सबसे छोटे वाला रिंग भी स्टेपल करके जोड़ देंगे और हमारे हाथ को कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारे रावण का एक हाथ बन गया है। फ्रेंड, ये इतना बड़ा हाथ है जितना हमारे 4 फीट के रावण की बॉडी बनती थी। तो फ्रेंड, इसी तरह से हम इसी प्रोसेस से 2 हाथ बना लेंगे। एंड इसके जो बिग गैप है यहाँ भी हम पेपर स्टिक को इस तरह से सीधी लगाकर हम इसमें 4 पेपर स्टिक और लगाकर इसे कंप्लीट कर लेंगे। फ्रेंड, ये हमारा हाथ कंप्लीट हो गया है। हम इसी तरह से दूसरा हाथ भी बना लेंगे। और पहली बार इतना बड़ा रावण बना रहे हैं इसलिए हम इसमें एल शेप के हाथ वाला ऑप्शन नहीं रख रहे हैं, उसे हम आगे कभी रखेंगे। तो फ्रेंड, ये हमारे रावण के दोनों हाथ बनकर रेडी हो गए हैं। अब फ्रेंड, इन्हें भी हम न्यूज़पेपर पेस्ट करके कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड, हमारे रावण के दोनों हाथों पर हमने न्यूज़पेपर पेस्ट करके इन्हें कवर कर लिया है। फ्रेंड, हमारे दोनों हाथ हमने बना लिए हैं। अब हम इस स्टेज पर आ चुके हैं। हमने नीचे से रावण को बनाते बनाते यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। दोनों हाथ बन चुके हैं। अब हमें रावण का सिर बनाना है। सिर बनाने के लिए मैंने इस तरह से इसे कैलकुलेट कर लिया है। हमें 3 रिंग बनाने हैं। इनका साइज हमें 5 फीट रखना है। हम 5 फीट की पेपर स्टिक बनाएंगे और उसके 3 रिंग बना लेंगे। तो फ्रेंड, ये हमने 5-5 फीट के 3 रिंग बना लिए हैं। अब हम इनमें इक्वल डिस्टेंस पर 4 पेपर स्टिक को स्टेपल करके जोड़ेंगे। तो फ्रेंड, हमने इस रिंग में इस तरह से इक्वल डिस्टेंस पर 4 पेपर स्टिक को स्टेपल करके जोड़ लिया है। अब हम इस फ्रेम में हमारे 2 बचे हुए रिंग्स को भी इतनी इतनी दूरी पर स्टेपल करके जोड़ लेंगे। दोनों साइड में हम स्टेपल करके उन दोनों रिंग को भी इसमें जोड़ लेंगे। तो फ्रेंड हमने हमारे तीनों रिंग्स में इस तरह से पेपर स्टिक्स को जोड़ लिया है। अभी हमको कहीं से अगर इस तरह से फूला हुआ या थोड़ा सा आड़ा टेढ़ा दिखाई देता है तो हम इसी स्टेज पर इनकी स्टेपल को खोलकर इसे रिपेयर करके बिल्कुल सीधा कर लेंगे। फ्रेंड अब हमने हमारे रावण के सिर को इस तरह से पूरा सीधा कंप्लीट रेडी कर लिया है। अब इसके जो बीच वाले बड़े गैप हैं यहाँ भी हम पेपर स्टिक्स को लगाकर इसे फिल कर लेंगे। तो फ्रेंड हमने हमारे रावण के सिर में इस तरह से बीच बीच में स्टिक लगाकर इसे इस तरह से फिल कर लिया है। अब फ्रेंड इसके खुले वाले हिस्से की पेपर स्टिक्स में हम और स्टिक्स को जोड़ेंगे और उसे इस तरह से सामने वाली स्टिक्स में लाकर जोड़कर इसे ऊपर से बंद कर देंगे। तो फ्रेंड हमने ये इस तरह से यहाँ से पेपर स्टिक को लगाकर और इसमें सामने वाली पेपर स्टिक में इस तरह से जोड़कर इसे ऊपर से बंद कर दिया है। इसी तरह अब हम इस पेपर स्टिक में एक पेपर स्टिक को जोड़ेंगे और इसे ऊपर से ले जाते हुए उससे जोड़ते हुए इसके ठीक सामने वाली पेपर स्टिक में स्टेपल करके जोड़ के इसे ऊपर से बंद कर देंगे। अब फ्रेंड हम यहाँ पर पहले एक पेपर स्टिक का टुकड़ा यहाँ से यहाँ तक जोड़ेंगे, फिर उसमें यहाँ से एक पेपर स्टिक को लेते हुए यहाँ पे जोड़ देंगे। इस तरह से हम टी शेप में इसे जोड़कर इस वाले गैप को भी फिल कर लेंगे। तो फ्रेंड मैंने इस तरह से ये पेपर स्टिक का टुकड़ा यहाँ जोड़ा है, फिर उसमें पेपर स्टिक को इसमें जोड़ते हुए नीचे यहाँ पर जोड़ दिया है। इसी तरह हम इसमें चारों तरफ पेपर स्टिक को जोड़कर इसे ऊपर से कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड हमने रावण के सिर में चारों तरफ इस तरह से पेपर स्टिक्स लगाकर इसे कंप्लीट कर लिया है। अब फ्रेंड इस स्टेज में आकर आप लोगों को कहीं पर दिखाई देगा ये इस तरह से ज़्यादा फूला हुआ या इस तरह से कहीं से ज़्यादा दबा हुआ, तो इसे हम अभी रिपेयर कर लेंगे। फ्रेंड जैसे ये ज़्यादा फूला हुआ दिख रहा है, इसे हम यहाँ से इस तरह से फिर से खोल लेंगे और इसे थोड़ा पास पास करके स्टेपल कर देंगे, इसे भी हटा देंगे। फ्रेंड इसे हम इसे दोबारा से पास पास स्टेपल करेंगे। अभी जो फूला हुआ हिस्सा था वो अंदर की तरफ दब गया, अब इसे हम दोबारा से स्टेपल कर देंगे। फ्रेंड अभी बिल्कुल प्लेन हो गया है। ऐसे ही आपको अगर अपने रावण के फेस में कहीं पे दिक्कत दिखाई देती है उसे आप इसी स्टेज पर रिपेयर कर लेंगे। तो फ्रेंड हमने हमारे रावण के सिर को इस तरह से अच्छी तरह से रिपेयर कर लिया है, अब ये कंप्लीट हो गया है। फ्रेंड अब हम इसका इस तरफ वाला हिस्सा भी, जैसे हमने उधर वाला हिस्सा बंद किया है ऐसे ही हम ये वाला हिस्सा भी बंद कर देंगे। इधर भी हम पेपर स्टिक लगा के आमने सामने की मैच कराकर जोड़कर इसे बंद कर लेंगे। तो फ्रेंड हमने हमारे रावण के सिर को दोनों साइड से इस तरह से बंद कर लिया है। अब इसके जो बिग गैप है बीच में, इन्हें हम पेपर स्टिक लगाकर कवर कर लेंगे। फ्रेंड हम इस तरह से पेपर स्टिक लेंगे और उसे इस तरह इसके अंदर से इस तरह लगाते हुए यहाँ पर स्टेपल करके जोड़कर इसे कवर कर लेंगे।
इसी तरह फ्रेंड हम सारे गैप्स को कवर करके इसे कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रेंड हमने हमारे रावण के सिर के जो बड़े बिग गैप थे उन्हें अच्छी तरह से फिल करके पूरे रावण के सिर को कंप्लीट कर लिया है। तो फ्रेंड अब हम हमारे रावण के सिर पर न्यूज़पेपर पेस्ट करके इसे कवर कर लेंगे। फ्रेंड इसी तरह से हम रावण के पूरे सिर को न्यूज़पेपर पेस्ट करके कवर कर लेंगे। फ्रेंड हम साइडों में और बीच में एक दो जगह खाली छोड़ लेंगे ताकि हम हमारे रावण को बॉडी में जोड़ सकें। तो फ्रेंड हमने हमारे रावण के सिर को पूरा न्यूज़पेपर से कवर कर लिया है। फ्रेंड हमने बीच बीच में थोड़े पोर्शन को इस तरह से खाली भी छोड़ दिया है ताकि हम इसे इस तरह से पकड़ सकें। और अभी इसमें हमें गर्दन कनेक्ट करनी है और मुकुट को भी कनेक्ट करना है, तो हमने इसे इतना साइडों में थोड़ा थोड़ा छोड़ दिया है। तो फ्रेंड अब हम एक बार फिर हमारे रावण के डायग्राम पर आ जाते हैं। हमारे रावण का पूरा पोर्शन बन गया है, दोनों हाथ बन गए हैं। अब और रावण का सिर भी हमने ये बना लिया है। अब हमें रावण की गर्दन बनानी है। गर्दन बनाने के लिए हमें दो रिंग बनाने होंगे जो कि 44 इंच के दो रिंग हमें बनाने हैं। हम 44 इंच की पेपर स्टिक कट करेंगे और उसे राउंड करके उसके दो रिंग बना लेंगे। तो फ्रेंड हमारे रावण की गर्दन के लिए हमने इस तरह से दो रिंग बना लिए हैं। फ्रेंड अब हम हमारे रावण की गर्दन बनाने के लिए एक पेपर स्टिक लेंगे और उसमें हमारे इस रिंग को स्टेपल करके इस तरह से जोड़ेंगे। फ्रेंड हम इसमें इतनी जगह नीचे छोड़ देंगे। फ्रेंड अब हम इसमें इसी तरह से 3 पेपर स्टिक इक्वल डिस्टेंस पर और जोड़ लेंगे। तो फ्रेंड हमने इस तरह से इसमें 3 और पेपर स्टिक को जोड़ लिया है। फ्रेंड अब हम इनमें दो स्टिक्स के बीच में इस तरह से एक स्टिक को और जोड़कर इसमें टोटल 8 स्टिक्स को स्टेपल कर लेंगे। अब हम हमारा दूसरा वाला रिंग लेंगे और उसे हमारे रावण की गर्दन में इस तरह से पहना देंगे। इसे फ्रेंड हम इसमें इस तरह से जोड़ेंगे। फ्रेंड इसके अगर हम बीच की दूरी को देखें तो ये 2 इंच है। 2 इंच की दूरी रखते हुए हम इस वाले रिंग को भी स्टेपल करके इसमें जोड़ लेंगे। तो फ्रेंड अब हम हमारे रावण की गर्दन को भी न्यूज़पेपर पेस्ट करके कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हमने रावण की गर्दन को भी न्यूज़पेपर पेस्ट करके कवर कर लिया है। ये हमारे रावण का सिर बन चुका है और ये हमने गर्दन भी बना ली है। अब हम हमारे रावण में गर्दन को जोड़ लेंगे। फ्रेंड हम यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे कि हम रावण के सिर को घुमाकर देख लेंगे, जिस तरफ ये सबसे अच्छा होगा उधर हम फ्रंट बना लेंगे। ये वाला साइड मुझे सबसे अच्छा लगा है तो मैंने यहाँ पर F mark कर दिया है, F यानी फ्रंट। फ्रेंड दूसरी चीज़, जब हम रावण की गर्दन को रावण के सिर में जोड़ेंगे तो इसमें जो एक तरफ पतली इसकी सीधी वाली स्टिक में एक तरफ पतली स्टिक है और एक तरफ मोटी वाली है। इस साइड में सब में मोटी वाली स्टिक है। इसे हम नीचे की तरफ रखेंगे और इसे रावण की गर्दन में अटैच करेंगे। फ्रेंड, हम इस तरह से रावण की गर्दन वाली स्टिक को रावण के सिर की स्टिक में इस तरह से मैच कराते हुए गर्दन को स्टेपल करके हमारे रावण के सिर में जोड़ लेंगे। हमने रावण की गर्दन को अच्छी तरह से स्टेपल करके जोड़ दिया है। फ्रेंड, अब हम रावण के ये वाले जो खुले हुए हिस्से हैं इन्हें भी न्यूज़पेपर पेस्ट करके कवर कर लेंगे और रावण की गर्दन से यहाँ तक भी न्यूज़पेपर पेस्ट करके इसे पूरा कंप्लीट कवर कर देंगे। तो फ्रेंड, हमने रावण के सिर पर और गर्दन पर न्यूज़पेपर पेस्ट करके कवर कर लिया है। अब हमारे दोनों हाथ रेडी हो गए हैं और हमारे रावण की पूरी बॉडी भी रेडी हो गई है। अब फ्रेंड, यहाँ पर एक समस्या आ गई है। समस्या ये है कि रावण का ये सिर इतना ऊंचा है, जबकि अगर मैं इसे ऊपर रखता हूँ तो ये छत में जाके पूरा टच हो जाता है और इसमें नहीं लग पाएगा। अब हमारे पास दो रास्ते हैं। पहला ये कि हम इसे बाहर यहाँ से निकालें और बाहर कहीं खुली जगह में इसके ऊपर सिर को रख के अटैच करें और हमारे रावण को कंप्लीट करें। और दूसरा रास्ता ये है कि हम यहीं पर रावण के दोनों हाथों को और सिर को और पूरी बॉडी को कंप्लीट कर लेंगे। फिर हम इसे इस तरह से बनाएंगे कि दोनों हिस्सों को अलग अलग बाहर ले जाकर हम इसे जलाने से पहले जोड़ सकें। अब फ्रेंड, मेरे पास बाहर खुली जगह तो है नहीं जहां मैं इसे इस तरह से छोड़ सकूं, इसलिए मैं इन दोनों हिस्सों को अलग अलग ही बनाकर फाइनल कर लूँगा। फिर मैं इन्हें दहन से पहले जोड़ दूंगा। फ्रेंड्स, अब मैंने 3 पेपर स्टिक को जोड़कर ये एक बड़ी पेपर स्टिक बना ली है और इसे रावण के ऊपर वाली बॉडी पर इस तरह से रख दिया है। मैंने इसे इस तरह से गोलाई की शेप में इसके ऊपर रख दिया है। अब मैं इस वाली पेपर स्टिक को हमारे जो साइड वाली ये सेंटर वाली पेपर स्टिक है, हमारा जो इस रावण का ये वाला जो साइड वाला पोर्शन है, इसकी जो सेंटर वाली स्टिक है, इसमें मैं इसे इस तरह से स्टेपल करके जोड़ लूँगा। इसी तरह से इसके ठीक सामने वाली जो साइड की सेंटर वाली पेपर स्टिक है उसमें भी इस वाली स्टिक को उस तरफ भी जोड़ लूंगा। फ्रेंड, मैंने ये इस तरह से पेपर स्टिक को इसमें स्टेपल करके जोड़ लिया है। ये हमने जो अभी लगाई है वो वाली पेपर स्टिक है जो इसमें इस तरह से लगाकर हमने इसमें जोड़ ली है। फ्रेंड, अब जो हमारे रावण के ये हाथ हैं, इनकी जो ऊपर वाली पेपर स्टिक है इसमें से हम झाड़ू वाली स्टिक को तोड़कर बाहर निकाल देंगे। हमें केवल कागज़ की पेपर स्टिक को रखना है, इसे झाड़ू की हम सब में से तोड़कर निकाल देंगे। हम दोनों हाथों में से इन ऊपर वाली स्टिक्स में से झाड़ू की स्टिक को तोड़कर निकाल देंगे। फ्रेंड, हमने दोनों हाथों में से स्टिक को ऊपर से तोड़कर बाहर निकाल लिया है। तो फ्रेंड, अब हमारे रावण के हाथों को जोड़ने के लिए हम इस तरह से इन वाली स्टिक्स को बाहर की तरफ फोल्ड करेंगे। इनकी लकड़ी हम पहले ही हटा चुके हैं। अब हम इन सबको इस तरह से बाहर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो फ्रेंड, हमने सारी स्टिक बाहर की तरफ फोल्ड कर दी है। फ्रेंड, अब हमने जो अभी एक पेपर स्टिक यहाँ पर इस तरह से स्टेपल करके लगाई है, उसमें हम इस वाले हाथ की आमने सामने की दो पेपर स्टिक को इस तरह से यहाँ स्टेपल करेंगे और हमारे रावण के हाथ को इसमें जोड़ लेंगे। फ्रेंड, हम ऊंचाई का ध्यान रखेंगे कि हमारा हाथ कहाँ होना चाहिए। हाथ की ये वाली जगह हाथ की है, हम हाथ को इस जगह रखेंगे और दो पेपर स्टिक आमने सामने वाले को हमारी इस वाली पेपर स्टिक में जोड़कर हाथ को इसमें जोड़ लेंगे। फ्रेंड, हमने हमारे रावण के हाथ को इसमें जोड़ लिया है। हमने केवल ऊपर की स्टिक को जोड़ा है और एक नीचे वाली स्टिक को जोड़ा है जो हमने इसमें एक नई स्टिक लगाई थी उसमें, ताकि हम इस हाथ को वापस निकाल सकें।
इसी तरह से हम दूसरे हाथ को भी इस तरह जोड़ लेंगे और केवल एक एक स्टिक को जोड़ेंगे क्योंकि हमें इसे बाहर भी निकालना है। फ्रेंड, हमने टेम्परेरी रूप से एक ऊपर जो स्टिक लगाई थी उसमें दोनों हाथों की आमने सामने वाली एक एक पेपर स्टिक को इसमें स्टेपल करके जोड़ लिया है। फ्रेंड, अब हमारे हाथ की जो ये वाली स्टिक है इसमें और एक ये वाली स्टिक है, इसे इन दोनों को एक पेपर स्टिक यहाँ पर इस तरह लगाते हुए इसमें कनेक्ट कर देंगे। तो फ्रेंड, हमने एक पेपर स्टिक को ये इस तरह से इसमें ऐड कर लिया है। अब हम ऊपर वाली जो ये पेपर स्टिक है इसे भी इसके सामने वाली पेपर स्टिक में इस तरह से ऐड करके इसे कनेक्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड, हमने यहाँ पर ये दो पेपर स्टिक को इस तरह से कनेक्ट कर लिया है। ठीक इसी तरह की दो पेपर स्टिक हम हाथों के पेपर स्टिक से मैच कराते हुए पीछे की तरफ भी जोड़ लेंगे। तो फ्रेंड, हमने रावण के पीछे की तरफ वाली पेपर स्टिक में भी एक पेपर स्टिक ये लगा दी है और एक ऊपर वाली पेपर स्टिक को उधर ले जाकर हमने इस तरह वाली पेपर स्टिक में इसे ज्वाइंट कर लिया है। एंड हाथों को इस तरह से टेम्परेरी जोड़ने वाला ये जो प्रोसेस है ये केवल उनके लिए है जो ऊपर वाले हिस्से को और सिर को अलग रखेंगे और नीचे वाले इस बॉडी पार्ट को अलग रखेंगे। अगर आप चाहते हैं कि हमारा रावण एक साथ यहीं पे कंप्लीट हो जाए तो आप हाथों को परमानेंट जोड़ सकते हैं और सिर को भी इसके ऊपर जोड़ सकते हैं। पर मैं इसको यहीं पे कंप्लीट करूंगा, इसलिए मैं इन दोनों हिस्सों को अलग अलग बनाऊंगा, फिर इनको बाद में जोड़ लूंगा। इस तरह अलग अलग दो हिस्सों में बनाने का एक फ़ायदा ये भी है कि हमें इसको कहीं पर ले जाने में आसानी होगी। हम इस वाले पार्ट को अलग ले जाएंगे और सिर को और दोनों हाथों को अलग ले जा सकते हैं। फ्रेंड, अब जो हमने ये वाली पेपर स्टिक्स इस तरह से इसमें लगाई हैं, इनमें हम इस तरह से पेपर स्टिक को और इसमें ऐड करेंगे और इसको गैप को फिल कर लेंगे। हम इसमें 1, 2 और 3 टोटल 3 पेपर स्टिक को इसमें और ऐड करेंगे और इन्हें पीछे वाली पेपर स्टिक में ऐड करते हुए इस तरह से ऊपर वाले हिस्से को बंद कर लेंगे। तो फ्रेंड, हमने इस तरह से ये पेपर स्टिक इसमें और ऐड कर कर इन्हें पीछे वाली पेपर स्टिक से ऐड करके ऊपर का एक नया फ्रेम इस तरह से बना लिया है। फ्रेंड, हमने इसको टेम्परेरी रूप से लगाया था। अब हम जो हमारी सबसे पहले वाली पेपर स्टिक थी इसे निकाल लेंगे और उधर से भी इसे निकाल लेंगे और ये हमारे दोनों हाथ और ये ऊपर का फ्रेम रावण के ढांचे से बाहर आ जाएगा। हमने हमारे रावण के दोनों हाथों को और इस बने हुए फ्रेम को हमारे रावण की बॉडी के ऊपर वाले पोर्शन से उतार कर नीचे रख लिया है। फ्रेंड, अब हमारे रावण के ऊपर वाले इस पोर्शन में जो बिग गैप है यहाँ पर हम और पेपर स्टिक को ऐड करके इसे फिल कर लेंगे। तो फ्रेंड, हमने रावण के हाथों के इस वाले पोर्शन को भी और पेपर स्टिक इसमें ऐड करके कंप्लीट कर लिया है। फ्रेंड, अब हम इसे उठाकर हमारे रावण के इस बॉडी पर रखकर देख लेते हैं कि ये सही फिटिंग आ रहा है या कोई प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड, ये वाला पोर्शन रावण की बॉडी पर अच्छी तरह से फिट बैठ जाता है। अभी हमारा पोर्शन ठीक हो गया है। फ्रेंड, आगे की इसकी फिटिंग बिल्कुल सही थी, लेकिन पीछे की फिटिंग में थोड़ा सा ये सही नहीं था। मैंने इन स्टिक्स को दोबारा से खोल लिया है। अब मैं इसको फिटिंग के हिसाब से दोबारा से जोड़ लूंगा और ये हमारा ऊपर का पोर्शन फाइनल हो जाएगा। फ्रेंड, अब मैंने इसे पीछे से भी दोबारा से रिपेयर कर लिया है। अब ये पूरी बॉडी पे सही तरह से फिटिंग हो गया है। फ्रेंड, अब हम इसे भी न्यूज़पेपर पेस्ट करके कवर कर लेंगे। फ्रेंड, हमें ये ध्यान रखना है कि हमारा ग्लू पीछे वाले इस पोर्शन पे ना लगे, वो केवल ऊपर वाले इन पे लगे और इसके ऊपर अखबार हम पेस्ट कर लें। अगर पीछे वाले पोर्शन पे भी ग्लू लगा देंगे तो हमें इसको वापस निकालने में दिक्कत आएगी। फ्रेंड, हम इस तरह से यहाँ ग्लू लगाएंगे और यहाँ पर न्यूज़पेपर को इस तरह से पेस्ट कर लेंगे। इसी तरह से हम पूरे पे ग्लू लगाते हुए न्यूज़पेपर पेस्ट करके इसे कवर कर लेंगे। फ्रेंड, हमने ऊपर वाले इस पोर्शन को भी न्यूज़पेपर पेस्ट करके कवर कर लिया है। हमने आगे और पीछे दोनों साइड न्यूज़पेपर पेस्ट कर लिया है। हमने ऊपर के थोड़े हिस्से को खुला छोड़ा है क्योंकि अभी यहाँ पर हमें हमारे रावण का सिर भी फिट करना है। फ्रेंड, अब हम इसे सूखने के लिए 4-5 घंटे छोड़ देंगे।
फ्रेंड्स, आगे का रावण हम इस वीडियो के Part 3 में कंप्लीट करेंगे। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगा।
फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा लाइक करके और कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन पे ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लें। इससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। फ्रेंड्स, प्लीज़ आप हमारे वीडियो को शेयर भी करें।